Hello students, welcome to my YouTube channel Shz classes. Today we will discuss differences between elimination and substitution reaction. इससे पहले वाली वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि एलिमिनेशन रिएक्शन क्या होती है। उससे पहले वाली वीडियो में हम कम्प्लीटली देख चुके हैं कि एस एन वन कैसे होती है, एस एन टू कैसे होती है, उनका ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या होता है। अब क्या बात है कि कई कई बार जगह क्या हो जाता है कि डाउट हो जाता है कि कहाँ पे एलिमिनेशन होगी, कहाँ पे सब्स्टिट्यूशन होगी। तो आज हम ये देखेंगे कि इनके बीच में डिफरेंसेस क्या क्या हैं, कि कहाँ पे तो एलिमिनेशन होगा, कहाँ पे सब्स्टिट्यूशन होगी। तो सबसे पहले देखो, सब्स्टिट्यूशन में तो क्या था, सब्स्टिट्यूट होना था। एलिमिनेशन में एलिमिनेशन एलिमिनेट होना था, हमने ये देखा था। तो देखो फर्स्ट पॉइंट चलते हैं इसका। फर्स्ट पॉइंट इसका क्या कहता है, more bulkier nucleophile give elimination reaction. देख, जब हमें, हमने कोई भी न्यूक्लियोफाइल लिया है, ठीक है, वो ज़्यादा बल्कि है, न्यूक्लियोफाइल बल्कि है, न्यूक्लियोफाइल को आके अटैच होना है किस पे, हेलो एल्केन पे। जैसे हमने ये ले लिया, तो इस केस में क्या है कि जब हम देखो एलिमिनेशन है, यहाँ पे जो न्यूक्लियोफाइल है अपना वो क्या है, बहुत ज़्यादा बल्कि है। बल्कि होने की वजह से हम ये सोचें कि भाई यहाँ से तो ये भी हट जाएगा या ये यहाँ पे लग जाए, तो पहले से यहाँ पे इतनी भीड़ भाड़ है, इतनी जो स्टीरिक हिंड्रेंस है, उसकी वजह से जो न्यूक्लियोफाइल आएगा उसके लिए स्टेबल ही नहीं है यहाँ पे आके अटैच होना। तो उस केस में क्या होगा कि ये नेगेटिव है, तो ये क्या करेगा कि जो भी इसमें से एसिडिक एच होगा उसको ये आपने, हमने क्या देखा था एलिमिनेशन में कि जो बीटा एच होगा, ये जिस भी कार्बन से अपना हेलोजन होता है उसको हम अल्फा बोलते हैं, नेक्स्ट वाले को बीटा बोलते हैं। तो ये क्या करेगा कि उस पे जाके सब्स्टिट्यूट होने की बजाय जो उसका एच होगा, बीटा एच होगा, उसको वहाँ से निकाल लेगा और वहाँ पे क्या हो जाएगा, एल्कीन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ऐसे ऐसे जब हमने जो वो लिया है कि जब हमने क्या लिया, लेस बल्कियर ले लिया, हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, लेस बल्कियर, कि जब लेस बल्कियर न्यूक्लियोफाइल होगा तो उस केस में क्या होगा कि जो भी अपना ये ओ एच है ये क्या करेगा, डजेंट, कि जो लेस बल्कि न्यूक्लियोफाइल होगा वो क्या करेगा, एच प्लस को, प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट नहीं करेगा, बल्कि क्या कर देगा उसकी वहाँ पे जैसे ही हेलोजन जाएगा वहाँ पे ही क्या हो जाएगा, ये सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। तो क्या देखा हमने कि एलिमिनेशन में तो जो बेस होगा वो बल्कि होगा, बल्कि होने की वजह से क्या होगा, वो यहाँ पे आके एडजस्ट नहीं हो पाएगा। एडजस्ट ना होने की वजह से ये यहाँ से अपने प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट करके यहाँ पे क्या बना देगा, एल्कीन बना देगा। लेकिन न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के केस में क्या होगा कि जो लेस बल्कि न्यूक्लियोफाइल होगा वो क्या करेगा, एच उस वहाँ से एच प्लस को वो लेके नहीं जाएगा, बल्कि वहाँ पे जाके सब्स्टिट्यूट हो जाएगा। उसके बाद क्या है, स्ट्रॉन्ग बेसिस अकर्स एलिमिनेशन, कि जब हम स्ट्रॉन्ग बेस का यूज कर लें तो उस टाइम पे भी क्या होगा, स्ट्रॉन्ग बेसिस में क्या होता है, नेगेटिव होता है बेसिस, और वो साल्ट ही हमने ये लिया है तो ये क्या करेगा, एसिडिक एच को अपनी साइड ले जाएगा, बीटा एच को ले जाएगा। बीटा एच को ले जाने की वजह से यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनेगा हमने, जो मेजर बनेगा वो क्या बनेगा, एलिमिनेशन वाला बनेगा। लेकिन वीक बेस होगा तो उसके लिए पॉसिबल ही नहीं है कि वो वहाँ से एच प्लस को निकाल ले। एच प्लस नहीं निकालेगा तो वहाँ पे क्या होगा, जो सब्सटीट्यूशन है वही होगा, एलिमिनेशन वहाँ पे पॉसिबल ही नहीं होगा। जब एच प्लस नहीं निकलेगा जब तक एलिमिनेशन तो पॉसिबल ही नहीं है। तो यहाँ पे तो स्ट्रॉन्ग बेस होने की वजह से वो क्या करेगा, एच प्लस को निकाल लेगा, निकालने की वजह से यहाँ एल्कीन बन जाएगी। लेकिन जब यहाँ पे हम उसकी बजाय कोई वीक बेस लेते हैं, वीक बेस लेते हैं तो उस टाइम पे क्या हो जाएगा कि वो एच प्लस को तो निकालने का एबल नहीं होगा, एबल नहीं होगा तो वो क्या करेगा, वहाँ पे जाके सब्सटीट्यूट हो जाएगा। उसके बाद जब हम हाई टेम्परेचर लेंगे तो उस टाइम पे क्या होगा, एलिमिनेशन रिएक्शंस होगी। और जब हम लो टेम्परेचर लेंगे उस टाइम पे क्या होगी, सब्सटीट्यूशन रिएक्शन होगी। तो ये कुछ कंडीशंस है जिनको हम देख के बता सकते हैं कि जो वो अपना सब्सटीट्यूशन होना या एलिमिनेशन। इसमें आप एक पॉइंट और ऐड कर सकते हैं, जैसे है ना यहाँ पे ये लिया हमने, ये तो क्या था, बल्कि था कि दो बल्कि ग्रुप अटैच हैं। जब यहाँ पे दो बल्कि ग्रुप अटैच हों तो तो क्या होगा, एलिमिनेशन होगी, क्योंकि यहाँ पे आके सब्सटीट्यूशन तो पॉसिबल नहीं है। लेकिन यहाँ पे किसी कंडीशन की वजह से जो अपना ये है ना रिएक्टेंट है, ये क्या हो, लेस बल्कियर हो, less bulkier reactant. First condition तो ये हो गई सब्सटीट्यूशन की कि भाई लेस बल्कियर रिएक्टेंट है तो वो आपके सब्सटीट्यूट हो जाएगा। सेकंड क्या है, लेस बल्कियर न्यूक्लियोफाइल, कि जो न्यूक्लियोफाइल होगा वो लेस बल्कि होगा तो इजीली वो वहाँ पे आके अटैच हो जाएगा। उसके बाद सब्सटीट्यूशन कब होगी, लो टेम्परेचर पे। उसके बाद वीक बेसिस, वीक बेसिस वहाँ से एच प्लस निकालने के लिए एबल नहीं होंगे, एक एबल वीक एच प्लस नहीं निकलेगा तो वहाँ पे एलिमिनेशन भी नहीं होगा। इसका अप, जस्ट अपोजिट यहाँ पे होगा क्या कि मोर बल्कियर रिएक्टेंट, अगर जो अपने हमने रिएक्टेंट लिया है वो ही ज़्यादा बल्कि होगा तो वहाँ पे सब्सटीट्यूशन पॉसिबल नहीं होगा, तो वो क्या होगा, बेस वहाँ से एच प्लस निकाल लेगा। सेकेंड कंडीशन क्या बोलेंगे, मोर बल्कियर न्यूक्लियोफाइल, जितना बल्कि न्यूक्लियोफाइल होगा उसके लिए वहाँ पे एडजस्ट होना इतना ही मुश्किल होगा, एडजस्ट होना मुश्किल होगा तो वहाँ पे क्या हो जाएगी, elimination. Third high temperature. Fourth कि जो हम स्ट्रॉन्ग बेस लेंगे तो वो क्या करेगा, एच प्लस वहाँ से एब्स्ट्रैक्ट करके वहाँ पे क्या बनाएगा, एलिमिनेशन का प्रोडक्ट बनाएगा। तो ये हमने देख लिया कि क्या क्या डिफरेंसेज होते हैं एलिमिनेशन एंड सब्सटीट्यूशन में। कल हम देखेंगे कि जो अपने हेलो एल्केन्स हैं उनकी मेटल्स के साथ कैसे रिएक्शन होती है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। Thanks for watching.